हर्याना में इस बार सर्सों और गेहूं की फसल MSP से अधिक दाम पर बिक रही है दरसल नीजी कंपनियों सीधे किसानों से गेहूं की फसल खरीद रही है जिसे सर्सों MSP रेट 5,050-1500-2000 रुपे तक अधिक में बिक रहा है जबकि गेहूं सरकारी रेट 2015-30-50 रुपे अधिक में खरीदा जा रहा है क्रिशी विग्यानिकों के अनुसार इस बार 1122 लाग मेट्रिक टन गेहूं का उत्पादन हो सकता है इसमें से 90 लाग मेट्रिक टन मंडियों में आ सकता है वहीं सर्सों का रगबाद 7.6 लाग हेक्टेर हो चुका है नमस्कार महस्तोती शुक्ला क्रि के प्रदेश में 88 लाग बिजलियों भुखताओं का 31 अगर 2020 तक 6400 करों रुपे अधिक से बिजली बिल माफ कर दिया जाएगा जिसे राज सरकार भरेगी तो वहीं जिला प्रशाशन एवं प्रतिनिधी अपने अपने छेत्रों में बिजली बिल माफी के लिए शिवर लग इसकी कीमत 300 रुपे किलोग्राम तक पहुच गई है तो वहीं बढ़ते तापमान के बीज देश के नीवू की डिमांड काफी बढ़ गही है लेकिन नीवू की आवक कम है जिससे एक विक्रेता ने कहा है कि गर्मियों में नीवू की खबर जादा होती है और माल में कम आने स से इसके दाम बढ़ गए है नाकपुर के एक विक्रेता ने कहा कि आपूर्थी कम होने से नीवू की कीमतों में तेजी आई है तो वहीं 500 से 1000 रुपे में 100 नीवू बेशना या खरीदा बहुत मुश्किल है 86 लाग से अधिक किसानों को 2616 करोड रुपे सरकार ने ट्रांसफर किया है केंद्री क्रिशी मंत्री ने कहा कि केंद्र के सभी राज्यों के साथ प्रेंच शाष्य प्रदेशों में बढ़ान मंत्री किसान सम्मान नीवी योजना को लागू करने के लिए सभी आवश्यक कद अधम उठाये हैं उन्होंने संसक्त में बताया कि अब तक सरकार ने अपनी सफल योजना पीम किसान के तहित पश्यम बंगाल में 86 लाग से अधिक पत्र किसानों को 2616 करोड़ रुपे ट्रांसफर कि गंगा नदी की साफ सफाई उसकी स्वक्षता को लेकर लगतार के इंद्र सरकार प्रयास कर रहे हैं आपको बता दे हमारे एक्सपर्ट उनको और्गानिक फार्मिंग की बारी की सिखा रहें और कई लोगों ने इस पहल से जुड़कर इस मुहीम को अपनाया है वदप्रदेश के इंदोर शहर में क्रिशी कॉलेज ग्राउन में ब्रामडी इविंट एंड एक्जिबीशन प्राइवेट लिम्चिट ड्वारा आयजेट चौथे पार्म ट्रेक एशिया 2022 का आयोजन हो चुका है आपको बता दें क्रिशी जागरन की टीम भी वहां मौजूद रही उध्यान विभाग हर्याना द्वारा आठवा सब्जी एक्सपो दोजार बाइस नौ अप्रेल से ग्यारा प्रेल तक सब्जी उत्प्रस्टा के इंद्र घरोंडा करनाल में आयजेट किया गया जहां क्रि अगले 24 खंटों के दौरान राजिस्तान के कई हिस्तों में दीशक लू तथा बाकी हिस्तों में लू की स्थी बनी रहने की संभाबना इसी तरीके की अन्य खबरों के लिए जुड़े रहें क्रिशी जागरन के साथ धर्निवाद